हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं अपने उधोधन में कहा कि मेरे शेत्र की जनता ने मुझे भरपूर सयोग देकर जो मत दान किया है उसके लिए मैं आप सभी शेत्र के मत दाताओं का आभार व्यक्त करता हूं और आने वाले समय में शेत्रव शेत्वासियों के समस्याओं का समधान करते हुए जितना भी मेरे उसका विकास में सयोग करूँगा और प्रधान हस्मुक ने भी अपने धोधन में शेत्र की जनता का आभार व्यक्त किया और कड़ी से कड़ी मिला कर विकास को प्राजमिक्ता देते हुए कारे करने का आसवाशन दिया इसक्रम में समाज से भी हिरेंद्र पाल सिंग रोडा खेडा में भी सभी शेत्रवास्यों का आभार व्यक्त किया और पने सिंग देवडा ने सभी अतितियों का धन्यवाद वह आभार व्यक्त किया और जिला प्रमुक शेत्र की जल समस्या के बारे में अवगत करवाया ग्रावासियों में देवेंद्र सिंग देवडा, नरायन सिंग देवडा, सुजान सिंग देवडा, जबबर सिंग देवडा, उपसरपंच खीम सिंग देवडा, अमृत्रिवेदी, कानाराम चोधरी, छेल सिंग, रावडर राजपूत, मानक अर्जुनराव, राजेंद्र सि देवडा, गोमा राम देवासी, केरा राम लोहार, कालू राम राना, वागा राम राव, हीरलाल कुरोहित, क्रिश्ना राम देवासी, चोखा राम सुथार, चेना राम मेघावल, सोना राम माली, वह, 36 कौम राजपुर समाज से, सेन समाज से, रावना राजपुर समाज के, ह सौधी समाच से और 36 कौम के बुजुर्गों और युवाओं ने भारी जन समुदाय में रामदेवजी मंदिर में आकर जिला प्रमुख वो प्रधान और पंचाय समती सदस्य के प्रतिनीदी के रूप में हिरेंदर सिंग रोडा खेडा का स्वागत किया। जाग्रो टीवे के नागानी से महेंदर सिंग परमार की रिपोर्ट।